Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ Hair Growth Toner की वीडियो शेयर करने लगी हूँ। ये वाला टोनर आप घर पर ही बना सकते हैं। प्याज़ों के छिलकों से मैंने ये वाला टोनर बनाया है। तो आज की वीडियो में मैं आपको ये वाला टोनर जशन के बालों में लगाकर भी दिखाऊंगी और बनाकर भी दिखाऊंगी। तो गाइज़, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को कर दें सब्सक्राइब। तो गाइज़, मैंने तीन से चार प्याज ली हैं। प्याज के छिलके मैंने यूज़ किए हैं। प्याज आपको नहीं लेना है, उसके जस्ट छिलके लेने हैं। आप कोई भी सब्ज़ी बना रहे हैं तो छिलके आप अलग से रख सकते हैं। तो देखिए, चार बड़े प्याज़ों के मैंने छिलके लिए हैं। इसे आपको बॉईल करना है। एक गिलास पानी आपको लेना है और इसे अच्छी तरह से बॉईल होने देना है। तब तक हमें इसे बॉईल करना है जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं हो जाए। बिल्कुल रेड ब्राउन जब कलर आ जाएगा आफ्टर फाइव मिनट्स, तब हमें इसका जो पानी है वो निकाल लेना है। प्याज के जितना भी बेनिफिट्स है ना प्याज के, वो सारे इस पानी में आ जाएंगे जब हम इसे अच्छी तरह से बॉईल कर लेंगे। बीच बीच में आप इसे अच्छी तरह से हिलाते रहें। आप देख सकते हैं कि इसका कलर किस तरह से चेंज हो रहा है। पाँच मिनट के लिए आपको इसे अच्छी तरह से बॉईल होने देना है। जब इसका कलर बिल्कुल रेड ब्राउन कलर का हो जाएगा ना, तब हमें इसे बंद कर देना है, इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। अगर ये वाला आप टोनर बनाकर लगाएंगे ना अपने बालों पर, आपके बालों से रिलेटेड जितनी भी आपको प्रॉब्लम्स है ना वो सारी ख़त्म हो जाएंगी। तो देखिए, पानी का कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है। अब मुझे इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। इसके बाद ना आप इसे स्टेन कर लीजिए, छान कर एक गिलास में डाल लीजिए। इसे अच्छी तरह से ठंडा होने दें और किसी भी स्प्रे बॉटल में आप ये वाला टोनर डाल सकते हैं। कोई भी आपके पास स्प्रे बॉटल है, जैसे कि हम रोज़ वाटर वगैरह लेते हैं तो जब वो ख़त्म हो जाता है तो इस तरह की स्प्रे बॉटल आप रख सकते हैं। इसमें मैं जितना भी ये टोनर है आप इसे स्टोर कर लीजिए, जितना भी हमने ये पानी बनाया है। तो देखिए, इस तरह इस तरह से मैंने इसे स्प्रे बॉटल में डाल लिया है और अच्छी तरह से अब मुझे इसे जशन के बालों में स्प्रे करना है। बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल टोनर है। हफ्ते में दो बार आप इसका यूज़ कीजिए, थर्टी मिनट्स के लिए बालों पर लगा कर रखें। तो आप सबको पता है कि प्याज हमारे बालों के लिए कितना ज़्यादा बेनिफिशियल है। आजकल तो onion hair mask, onion shampoo, onion oil सब कुछ मार्केट में मिल रहा है। उसकी वजह यही है कि प्याज हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो देखिए, हेयर वॉश करने से पहले आप इस तरह से ना अपने बालों पर ये वाला टोनर लगाएं। स्प्रे स्प्रे बॉटल में मैंने डाला है।
स्कैल्प पर, लेंथ पर अच्छी तरह से आपको सारे बालों पर इस टोनर को लगाना है। स्प्रे बॉटल से अगर आप लगाएंगे ना तो बहुत अच्छी तरह से लेंथ पर, स्कैल्प पर अच्छी तरह से सारे बालों पर लग जाएगा। थर्टी मिनट्स के लिए आपको इसे बालों पर लगा रहने देना है। आफ्टर थर्टी मिनट्स आप हेयर वॉश कर सकते हैं, शैम्पू कीजिए, कंडीशनर कीजिए, आपके बाल इतने ज़्यादा सुंदर हो जाएंगे। आपके बालों से रिलेटेड आपको जितनी भी प्रॉब्लम है वो सारी ख़त्म हो जाएगी, आपके बालों की लेंथ इंक्रीज़ होगी। Hair growth toner है, ग्रोथ बालों की बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। स्कैल्प इन्फेक्शन की भी अगर आपको प्रॉब्लम है ना वो भी इससे ख़त्म होगी। अगर आपको डेंड्रफ की प्रॉब्लम है, इचिंग की प्रॉब्लम है, वो सब आपकी ख़त्म हो जाएंगी। आप चाहे तो वीक में एक बार भी इसे यूज़ कर सकते हैं। थर्टी मिनट्स के लिए इसे एज it is लगा रहने दें, आप बन बना कर रख सकते हैं। और इसके बाद आपको हेयर वॉश कर लेना है। तो देखिए थर्टी मिनट्स के लिए मैंने इसे जशन के बालों में लगा रहने दिया है और उसके बाद अब मैं उसे शैम्पू कर रही हूँ। शैम्पू के लिए मैंने यहाँ पर आयुर हर्बल शैम्पू का यूज़ किया है। यहाँ पर वीडियो को मैंने फास्ट किया हुआ है तो आपको लग रहा होगा कि वीडियो मतलब मैं बहुत ज़ोर ज़ोर से जशन को नहरा हेयर वॉश करवा रही हूँ, बट मैंने बड़े आराम से उसे हेयर वॉश करवाया है। मैंने यहाँ पर वीडियो को फास्ट किया हुआ है। आयुर शैम्पू मैंने यूज़ किया। आयुर हर्बल शैम्पू बहुत ही अच्छा वाला शैम्पू है, हर्बल शैम्पू है। इसके इंग्रेडिएंट्स बहुत ज़्यादा नेचुरल हैं। काफ़ी टाइम से मैं जशन को यही वाला शैम्पू यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो शैम्पू के बाद कंडीशनर का यूज़ कर सकते हैं, उससे आपके बाल और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएंगे, सिल्की हो जाएंगे, टेंगल फ्री हो जाएंगे। तो जशन को मैं कंडीशनर या सीरम ऐसा कुछ भी यूज़ नहीं करती हूँ क्योंकि मुझे ऐसी कोई नीड नहीं लगती है। उसके बाल वैसे ही काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हैं। तो आप जशन के बालों की लेंथ भी देख सकते हैं। अगर आप भी अपने बालों को लंबा, मजबूत, घना बनाना चाहते हैं तो आप भी ये वाले टोनर का यूज़ कीजिए। इस टोनर में आप देख सकते हैं मैंने कुछ भी ऐसा ऐड नहीं किया है। प्याज के छिलकों से ही मैंने ये वाला टोनर बनाया है। इसे बनाना बहुत ज़्यादा इजी है। एक बार आप इसे बनाकर रख लीजिए, फिर वीक में दो बार आप इसका यूज़ कीजिए, आपको बहुत ही अच्छे वाले रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। मैंने जशन को ये वाला टोनर लगाया है तो उसके बाल बहुत ज़्यादा अच्छे हो गए हैं, हेल्दी हो गए हैं। होप गाइस आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। आपको ये वाली वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलिए गाइस अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए thank you, bye.